Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? आज मैं जो टॉपिक लेके आई हूँ वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है गर्ल्स के लिए, क्योंकि गर्ल्स के दिमाग में हमेशा ये रहता है कि हमारा जो फाउंडेशन का बेस है वो फ्लॉलेस क्यों नहीं है, हम जो फाउंडेशन लगाते हैं वो हमारा क्यों एकदम से फटा-फटा सा क्रैक क्रैक सा लगता है। उसके पीछे जो कारण है वो ये है कि आपके facial hair, आप अपने facial hair रिमूव नहीं करते हैं और जो आप फाउंडेशन लगाते हैं वो आप उसमें से आपके हेयर दिखते हैं, इसलिए आपका जो बेस है वो बिल्कुल भी फ्लॉलेस नहीं लगता। तो मैं आपको बताती हूँ मेथड facial hair को रिमूव करने के। Facial hair को रिमूव करने के लिए है तीन मेथड। फर्स्ट मेथड है थ्रेडिंग से अपने फेस के हेयर को हम हटाएं। आपको पता ही है आईब्रो बनाने में हमारी हालत ख़राब हो जाती है, तो फेस, पूरे फेस पे थ्रेड चलवाना तो ना बाबा ना, ये वाला तो बिल्कुल ही मेथड बेकार है। दूसरा, आप अपने फेस को वैक्स करवाएं, वो भी नहीं करवा सकते, स्किन एकदम डैमेज हो जाएगी और आपका फेस एकदम रेड हो जाएगा और आपके फेस पे भी बहुत ज़्यादा पेन होगा, ठीक है। थर्ड जो मेथड है वो है रेज़र, और वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है, वो हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो वो तो हम बिल्कुल ही नहीं करा सकते हैं। तो अब जो हमारा फोर्थ मेथड बचता है, जो हमारा फोर्थ मेथड बचता है, यार ये प्लीज़ नेल पेंट को इग्नोर कर देना, मेरे पास टाइम नहीं था नेल पेंट लगाने का, ठीक है। तो जो हमारा फोर्थ मेथड बचता है वो था हमारा फेस रेज़र। और लेकिन फेस रेज़र का नाम आते ही हमारे दिमाग में फिर क्वेश्चन आ जाता है, क्यों हम तो हम इंडियंस हैं ना, हम कुछ आगे तक के लिए सोच लेते हैं। क्योंकि देखो अब हम सोचते हैं हमारा मिथ ये बना हुआ है कि जैसे जेंट्स के फेस पे बाल आते हैं वैसे ही हमारे फेस पे बाल आने लग जाएंगे, लेकिन यार उनके हार्मोन्स अलग है, हमारे हार्मोन्स अलग है। हाँ, लेकिन कईयों के माइंड में है, मेरे माइंड में भी था, इसमें कोई वो नहीं है कि मेरे को नहीं लगता था, मुझे भी लगता था कि यार मेरे फेस पे इतने बड़े बाल आ जाएंगे तो मैं कैसे करूँगी। तो मैंने रेज़र को यूज़ करना शुरू करा गर्मियों से, आ, मतलब कि 2020 से, गर्मियों से जून जुलाई के टाइमिंग पे जब चल रहा था लॉकडाउन, तो मैंने रेज़र लिया। मैं गई भैया लोकल मार्केट और मैं रेज़र ले आई। अब मैंने देखा, मैंने सोचा जो होगा देखा जाएगा, मैं अपने फेस पे रेज़र कर लेती हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने फेस को अपना रेज़र किया, शेविंग करी, फेस पे ज़्यादा बाल नहीं थे, लेकिन मेरे को जैसे ही मैंने किया मेरी स्किन एकदम ग्लोइंग ग्लोइंग और ऐसा लग रहा है कि मतलब मैंने पता नहीं फेस पे क्या करा लिया, मैं तो पहचान में ही नहीं आ रही। और जो मैं फाउंडेशन लगा रही एकदम फ्लॉलेस, बहुत अच्छा लग रहा।
मैं टेन या ट्वेंटी डेज़ में facial razor use कर लेती थी और मैं जब ज़्यादा यूज़ करती थी अगर मुझे कहीं बाहर जाना होता था, अदरवाइज़ मुझे इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती थी। इसको यूज़ करने के बाद आपकी स्किन को कोई हार्म नहीं होगा, किसी प्रकार के कोई पिंपल्स वगैरह नहीं होंगे, क्योंकि मुझे तो नहीं हुए हैं। बाकी वो आपकी स्किन पे डिपेंड करता है। अच्छे से अपना स्किन केयर करें।
अच्छे से करें, आगे डेमो में देखना कि मैंने कैसे यूज़ किया है, अपना स्किन केयर अच्छे से करें, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। जो फेस रेज़र का लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो आप एक बार चेक कर लेना। मैंने यूज़ करे हैं वेगा के फेस रेज़र, ये वैसे आईब्रो रेज़र है लेकिन आप इसको फेस पे भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए ये हैं वेगा के फेस रेज़र, और ये तीन का पैक आता है, ये आता है वन टेन का, बट ये मैंने लोकल मार्केट से हंड्रेड रुपीज़ का लिया था। इसमें से आप देख सकते हैं मैंने दो यूज़ कर चुकी हूँ, ये मेरा थर्ड है, इसको मैंने अभी यूज़ किया है। मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ। ये आपको और रेज़र से अलग लगेगा, देखिए ये आती है इसकी कैप। और आप देखिए ये जो रेज़र है ये हमारा 90 डिग्री के एंगल पे है, देखिए। और इस रेज़र में जो इसके ब्लेड्स हैं वो ज़्यादा शार्प नहीं है। और देखिए आप जिगजैग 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 दिख रहा है आपको, क्योंकि इससे हमारा एक तो फेस कटने का डर नहीं रहता, दूसरा हमारे फेस पे कोई स्क्रैच वगैरह नहीं लगेगा। लेकिन फिर भी आप अपनी तरफ से वही पूरी सावधानी से करेंगे ना फेस को रेजर, आप ऐसे तो नहीं है उल्ट सुल्ट लगा लेंगे कहीं पे भी, आपका फेस है यार, ठीक से करेंगे। तो आपको इसको हमेशा 90 डिग्री के एंगल से करना है। अगर आपके फेस की ग्रोथ इधर है तो आप इस साइड ही करेंगे, ऐसे नहीं लेके जाएंगे, इसको ऐसे ऐसे करेंगे ताकि आपकी फेस की ग्रोथ भी ना बढ़े और आपको कोई दिक्कत ना हो। और जब भी आप अपना फेस पे रेजर को यूज़ करेंगे तो 90 डिग्री के एंगल पर रख के करेंगे, या तो आप अपनी स्किन को ऐसे स्ट्रेच कर लेना, वरना फेस को इस टाइप में करके कर सकते हैं। आप चाहें तो इससे अपनी आईब्रो भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसमें एक्सपर्ट हैं तो ही आप अपनी आईब्रो को छेड़ें, ठीक है, अदरवाइज़ मत छेड़ना। आप अपना फोरहेड कर सकते हैं, अपर लिप्स कर सकते हैं। और मेरे को बहुत अच्छा लगा जब से इसको मैंने यूज़ किया, मेरी लाइफ तो यार चेंज हो गई है। ना मेरे को अपर लिप्स कराने की टेंशन, ना मेरे को फोरहेड कराने की टेंशन है, और ना भैया कुछ और कराने की टेंशन। सिर्फ थ्रेडिंग के लिए बाहर जाती हूँ, वो भी इस वजह से अगर हल्के फुल्के बाल आ जाते हैं तो मैं रेजर से ही कर लेती हूँ, और ज़्यादा ही मेरे को कहीं पार्टी वार्टी में जाना है तो मैं चले जाती हूँ पार्लर, क्योंकि इतने ज़्यादा मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं अपर लिप्स और फोरहेड पे खर्च करूँ। मैं इसी से मेरा काम बहुत अच्छे से हो रहा है, ठीक है। तो अब मैंने बहुत ज़्यादा बकबक कर लिया और आपको, मेरे को लगता है कि आपको भी समझ आ गया होगा जो मैं समझाना चाहती हूँ, ठीक है। अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो तो उसको एक लाइक कर देना, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और मेरी वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लेना, ताकि जो लड़कियों के दिमाग में मिथ है वो दूर हो और वो भी ये यूज़ कर लें, ठीक है। और मेरे को भी यार इंस्टा पे फॉलो कर लेना। चलिए तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो आप देख सकते हैं ये जो मेरा फेस है ये विदाउट मेकअप है और आप देख सकते हैं मेरे facial hair को, मेरे फेस पे ज़्यादा हेयर नहीं है लेकिन फिर भी जो ग्रोथ है वो आपको दिख ही रही होगी। और अभी मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखा दूंगी। तो अब मैं कर लेती हूँ अपने फेस को वॉश और मैं कर रही हूँ पॉन्ड्स के चारकोल फेशियल से फेस वॉश। आपको अच्छे से अपने फेस को वॉश करना है। फेस वॉश मेरा डन हो गया है। मैं इसको पैट ड्राई कर लेती हूँ अपने फेस को एक टॉवल की हेल्प से। इसको अच्छे से हमें अपने फेस को एकदम अच्छे से क्लीन करना है, कहीं भी हमारा फेस वेट नहीं होना चाहिए। देन मैं लगाऊंगी अपने फेस पे सीरम, और ये जो मेरा सीरम है ये है गुड वाइब्स का ग्रेप सीड सीरम। इसको मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, ये अब ऑलमोस्ट फिनिश ही होने वाला है। इससे मैं अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप कर रही हूँ।
आपको हमेशा रेज़र यूज़ करने से पहले अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप करना है। देन मैं लिप्स पे लगा रही हूँ वैसलीन, क्योंकि विंटर में लिप्स बहुत ही ज़्यादा क्रैक्ड हो जाते हैं, इसलिए अपने लिप्स का भी ख्याल रखना है। देन मैं यूज़ कर रही हूँ अपने फेस पे एलोवेरा जेल। आप कोई सा भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं। अगर एलोवेरा जेल नहीं है तो कोई कोल्ड क्रीम लगा सकते हैं। मैं इसकी एक पतली पतली लेयर अपने पूरे फेस पे लगा लूँगी, क्योंकि अगर हम बिना कुछ भी लगाए अपने facial hair को रिमूव करेंगे तो हमारी स्किन हार्म हो सकती है और रेडनेस वगैरह हो सकती है, इसलिए उससे पहले हम इसको प्रेप कर लेते हैं। इसको मैं अच्छे से पूरे अपने फेस पे एलोवेरा जेल लगा रही हूँ। देन मैंने लिया है अपना वेगा का रेज़र और आप देख लीजिए इसकी शेप जिगजैग जिगजैग टाइप में इसके सॉरी ब्लेड्स हैं और इसको ऐसे नहीं लेना है, इस टाइप से करना है। साउंड सुना ना आपने? देखिए हेयर एक्चुअल में निकलते हैं। देखिए ये हेयर निकल रहे हैं। एक्चुअली मेरे फेस पे इतने ज़्यादा हेयर नहीं है ना कि आपको मतलब विजिबल हो, इसलिए मैं आपको वेट टिश्यू पे दिखा रही हूँ। इसमें हेयर है और मैं अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लूँगी। देन मैं अपनी जो लाइन के पास भी करूँगी, क्योंकि यहाँ पे हल्के हल्के छोटे छोटे हेयर्स होते हैं। इधर से भी मैं अच्छे से कर लूँगी। ये जो वीडियो मैं जिसमें हेयर अपने रिमूव कर रही हूँ, इसमें मैंने फास्ट नहीं करी है, ये मैं आपको नॉर्मल स्पीड पे दिखा रही हूँ। तो देखिए आपको बिल्कुल भी किसी भी जल्दीबाजी में नहीं करना है, क्योंकि अगर आप जल्दीबाजी में करेंगे तो आपको लग सकती है, इसलिए बिल्कुल धीरे से और आराम आराम से करें। हल्के हल्के स्ट्रोक लें, छोटे छोटे स्ट्रोक में करें और आप इस टाइप से नीचे नीचे करें, आपका फेस एकदम क्लियर हो जाएगा। ये देखिए मैं अपने पूरे फेस पे अच्छे से कर लूँगी। देन मैं अपने अपर लिप्स पे भी करूँगी, अपने चिन एरिया पे, जहाँ जहाँ भी आपको लगता है कि हाँ आपके हेयर हैं, आप वहाँ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैं तो अपने ऑल ओवर फेस पे ही यूज़ कर लेती हूँ। और अब मैं करूँगी अपने अपर लिप्स पर। देखिए इसी टाइप से आपको करना है। आपको अपने फेस की जो स्किन है उसको स्ट्रेच करना है, क्योंकि अगर आप लूज़ करेंगे तो कट लगने के चांसेस हो सकते हैं। आप उसको अपने फेस को स्ट्रेच कीजिए और तब आप कीजिए आराम से। कि मुझे मेरी स्किन पे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई रेज़र यूज़ करने से। बाकी मैं और लोगों की स्किन टाइप सबकी अलग-अलग होती है, तो पता नहीं किसको क्या प्रॉब्लम हो, लेकिन मेरी स्किन एकदम ठीक है। मैं अपने पे सिक्स मंथ टेस्ट करके तभी आप लोगों को बता रही हूँ कि मेरे लिए ये बहुत हेल्पफुल रहा है।
अगर आपके फेस पे ये एक बार ट्राई करना हेल्पफुल लगे तो ठीक है, अगर आपको पिंपल्स वगैरह या कुछ भी आपको प्रॉब्लम लगती है तो आप मत इसको यूज़ करना। बाकी मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है इसलिए मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। अब मैं अपने फोरहेड पे से बाल हटा लूँगी। ये जितने भी बेबी हेयर्स हैं छोटे छोटे मैं इनको रिमूव करूँगी और यहाँ से आपको बहुत ही ध्यान से करना है क्योंकि यहाँ पे भी आपकी आईब्रोज़ भी है, तो आईब्रो वगैरह पे कट ना लगे इसलिए आपको बहुत ही ध्यान से इसको करना है ताकि आपकी आईब्रोज़ वगैरह ख़राब ना हो। मैं अपने साइड्स के सारे बेबी हेयर्स निकाल रही हूँ। अब मैं आपको दिखा रही हूँ वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके। आ, ये देखिए मैं अपने सारे बेबी हेयर्स को रिमूव कर लूँगी। देन मैं अपने नोज़ के आसपास के एरिए पे भी रेज़र कर लेती हूँ। इससे सारे डेड स्कल्स वगैरह हमारे ब्लैकेट्स वगैरह भी साथ के साथ रिमूव हो जाते हैं, इसलिए मैं अपने नोज़ के आसपास भी कर लेती हूँ और हमारा फेस भी एकदम क्लियर हो जाता है। इसी के साथ हमारा facial hair हो चुके हैं रिमूव। देन उसके बाद मैं अपने रेज़र को सैनिटाइज़ करके रखूँगी, डिटॉल वगैरह से इसको क्लीन करूँगी और इसको पैट ड्राई करके इसको अच्छे से रखूँगी। देन मैंने कर लिया है नॉर्मल वाटर से अपना फेस को वॉश और अब मैं इसको कर रही हूँ ड्राई एक क्लीन टॉल से। अब आप देख सकते हैं रिज़ल्ट, आपको मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग लगेगी और एक भी आपको facial hair नहीं लगेगा। और अब आप इसके बाद जब लगाएंगे अपना प्राइमर, देन उसके बाद लगाएंगे फाउंडेशन, बहुत ही अच्छा आपका बेस आने वाला है। आप अभी देख लीजिए मैंने कुछ नहीं लगाया, फेस कैसे ग्लो कर रहा है। देन अब देख लीजिए आप ये रिज़ल्ट है। इतने सारे मेरे फेस पे हेयर थे और आपको पहले दिख भी नहीं रहे होंगे हेयर, लेकिन अब देखिए कितने हेयर्स निकले हैं। चलिए अब कर लेते हैं अपनी स्किन केयर। इसके लिए मैंने लिया है वी एल सी सी का रोज़ वाटर और रोज़ वाटर लगाने से हमारे फेस को मिलता है कूल इफ़ेक्ट और जो भी हमारे ओपन पोर्स है वो सारे क्लोज़ हो जाएंगे, इसलिए इसको मैं अच्छे से अपने फेस पे रब करके लगा लूँगी। विंटर है इसलिए अपने लिप्स को भी प्रेप कर लेते हैं क्योंकि आपको पता ही है विंटर में अपने हमारे लिप्स कितने ड्राई हो जाते हैं, तो लिप्स को भी मैंने प्रेप कर लिया है। देन मैंने ली है कोल्ड क्रीम पॉन्ड्स की, आप चाहें तो कोई भी कोल्ड क्रीम ले सकते हैं, अच्छा सा मॉइस्चराइज़र ले। लास्ट में मैंने कर लिया है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़। अच्छे से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करें और बिना पेन के मैंने अपने facial hair को कर लिया है रिमूव। और देखिए मेरा फेस कितना ग्लोइंग लग रहा है। अब ये एक परफेक्ट बेस के लिए रेडी है और आप देख ही सकते हैं विदाउट मेकअप भी मेरे फेस पे कितना ग्लो आ रहा है, है ना, बिल्कुल नेचुरल ग्लो।
तो गाइस अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो मेरी वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और कर लेना मुझे इंस्टा पे फॉलो। तरीके की वीडियो अपने चैनल पर और भी डाली हुई है, आप उनको भी जाके चेक कर लेना एक बार ज़रूर से। बस फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.